हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning का टाइम हो रहा था और मॉर्निंग की स्टार्टिंग फ्रूट्स के साथ ही होती है मेरी। फ्रूट्स में मैंने कट करा था बनाना, वाटरमेलन और पॉमग्रेनेट और ग्रेप। पॉमग्रेनेट मॉर्निंग में बेटू के लिए कट करा था, वो बचा करके गई थी तो वही मैंने इसमें ऐड कर दिए थे। तो मैंने अपने खाए फ्रूट्स। उसके बाद फिर हम चले गए थे मार्केट। जैसे घर से बाहर निकले तो ये भैया आए हुए थे, एकदम ककड़ी लेकर के, बड़ी फ्रेश फ्रेश सी लग रही थी। तो फिर हमने एक किलो ककड़ी ले ली थी। उसके बाद फिर दोबारा मेरे को रखने जाना पड़ा था। फिर वो मेरे को गुस्सा करने लग गए थे कि यार एक तो इतनी तेज़ धूप हो रही है और उसके बाद तुम जगह जगह मेरे को रुकवा देती हो। वैसे हम मनीष के काम से ही जा रहे थे, वो तो अपना सुबह नौ बजे से एकदम तैयार होकर के बैठे थे कि हमें मार्केट जाना है, मार्केट जाना है। मार्केट इसलिए इन, इन्होंने जाना था क्योंकि इनका था ऑफिस में इवेंट कोई, तो इनको लास्ट मोमेंट पे सारी चीज़ें याद आती हैं। तो मेरे को बोलते हैं कि नहीं मार्केट जाना है मुझे। तो वो छोटी मोटी चीज़ें लेनी थी। जैसे हम ऋषिकेश अभी गए थे ना, तो इन्होंने अपनी वॉच पहन करके डुबकी लगा दी थी <laughs> राफ्टिंग करते हुए, तो वॉच का जो स्ट्रैप वगैरह था ना वो टूट गया था, जो पिन निकल जाती है ना उसकी, वो निकल गई थी। तो वो लगवाने के लिए जाना था। प्लस इनको शूज़ वगैरह लेने थे और छोटी मोटी चीज़ें और भी लेनी थी, लाइक डियो ये अपना फिनिश करते हैं पहले, जब लेकर के आते हैं ना हम सारे, ये अपने लिए लेकर आते हैं, मैं अपने लिए लेकर आती हूँ। तो पहले ये सारी बॉटल अपनी फिनिश करते हैं, इनकी तो मुश्किल से वन वन वीक भी चलती होएगी। उसके बाद ये मेरी फिनिश करते हैं। उसके बाद जब दोनों की फिनिश हो जाती है ना तो ये कुछ दिन फिर टैल्क यूज़ करते हैं। उसके बाद जा कर के जब मार्केट का चक्कर लगता है तो ये फिर डियो लेकर के आते हैं। तो अभी इनको जाना था, अब अभी डियो वगैरह भी कुछ भी नहीं था, तो इनको मतलब दो चार चीज़ें ना बहुत ही अर्जेंट लेनी थी। तो वो लेने के लिए ये मॉर्निंग से ही वेट कर रहे थे कि जैसे ही मार्केट खुले और मैं जा कर के सबसे पहले शॉप के बाहर बैठ जाऊँ। <laughs> तो वही जाना था। फिर उसके बाद आते आते हमें बहुत लेट हो गया था। वहाँ से आते आते हमें पौने बारह बजे के आसपास का टाइम हो गया था, पौने बारह या बारह बज गए थे, दस बजे निकले थे हम। और उसके बाद फिर बेटू के भी आने का टाइम हो गया था, साढ़े बारह बजे वो आ जाती है। इधर से मनीष को भी निकलना था। मैं अपना खाना बना के नहीं गई थी, मुझे इन्होंने बोला था कि बस आधा पौना घंटा लगेगा, हम आ जाएंगे। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, इतना टाइम तो लगता है, बेटू को आने में टाइम होता है, प्लस इनको भी साढ़े बारह बजे पहले बेटू को लेकर के आएंगे उसके बाद जाएंगे। तो मैंने कहा ईज़िली बन जाएंगे। सब्जी मेरी कटी हुई रखी थी, फ़र्स्ट टाइम ही मैंने कट करके सब्जी रखी थी <laughs> और वो काम आ गई, वरना मैं लेट हो जाती। और आज मनीष जो है वो बिना खाना खाए, फ्रूट्स मॉर्निंग में उन्होंने खाए थे। आज उनका लंच वैसे बाहर था, आज अगर वो नहीं भी करके जाते तो उनको वहाँ पे मतलब रेडी लंच मिलता जैसे ही वो पहुँचते। बट मेरे को था कि यार मैंने इतना मतलब यहाँ तक मैं पहुँच गई, सेवेंटी एटी परसेंट मैंने कुकिंग अपनी फ़िनिश कर ली और फिर वो लास्ट टाइम पे छूट जाती या ना करके जाते तो फिर मेरे को बुरा लगता। तो इसलिए फटाफट बिल्कुल जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे काम निपटा रही थी। इधर से मेरे को vlog भी करना था, थोड़ा सा vlog करते हुए लेट हो जाता है, तो मैंने बहुत छोटी छोटी थोड़ी सी क्लिप्स ली थी जिससे हाँ मतलब समझ में आए कि मैंने क्या बनाया और क्या नहीं। उसके बाद फिर सब्जी यहाँ बनने के लिए रखी, साथ साथ मैंने आटा लगाया, आटा लगाया, चपातियाँ सेकने के लिए रखी। वो तो कोइंसिडेंट था कि मैंने लाइफ में फ़र्स्ट टाइम जो थे वो वेजिटेबल्स कट करके रखी थी, वरना मैं रखती नहीं हूँ क्योंकि मेरे को ऐसी नीड होती नहीं है, इतना मॉर्निंग का शेड्यूल है नहीं मेरा।
और उसके बाद फिर मेरी क्लीनिंग वगैरह बहुत ज़्यादा लेट हो गई थी। यहाँ हो गया था शाम का टाइम, तो मनीष लेकर के आए थे डोनट्स और ये लिटिल हर्ट बिस्किट। और ये देखो अभी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, और ये हर्षी का मिल्क शेक अभी मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। मैंने मतलब लगा करके रखा, उससे पहले ही उन्होंने पैकेट उठा लिया कि मतलब जैसे बच्चे होते हैं ना छोटी छोटी चीज़ों की उनको भी बड़ी क्रेविंग रहती है कि उन्होंने फट से मेरे को एक क्लिप भी नहीं लेने दी, बीच से एक डोनट उठा लिया। <laughs> तो फिर उसके बाद यहाँ पे मैंने आधे पौने घंटे बाद जब डोनट्स वगैरह हमने खाए थे, दो पीस थे, एक बेटू के लिए था और एक और लेकर के आए थे जिसमें से हाफ़ उन्होंने खाया था और हाफ़ मैंने खाया था, क्योंकि मैं थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ, मतलब क्रेविंग्स होती हैं मुझे भी, बट मैं थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ कि ना खाऊं, क्योंकि आ, मतलब हेल्दी नहीं होती है ना ये चीज़ें, कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में इफ़ेक्ट करती हैं। तो मैं मतलब कोई भी चीज़ आजकल मैंने स्टार्ट करा है कि कोई भी चीज़ अगर मैं खाती हूँ तो मैं पहले अपने आप से पूछती हूँ कि क्या ये मतलब खानी चाहिए मेरे को, ये मेरी बॉडी में हेल्दी काम करेगी या फिर पॉइज़न का एक तरह से काम करेगी। तो मेरा दिल कहता है ना कि नहीं यार ये ठीक नहीं है खाना। तो बहुत ज़्यादा अगर क्रेविंग होती है ना तो मैं कंट्रोल करती हूँ और छोटा सा बाइट लेकर के साइड हो जाती हूँ। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे बनने के लिए रखा था पोहा और पीनट्स ना काफ़ी टाइम के, मतलब विंटर्स जब एंड हुआ था ना तब के रखे हुए थे, कोई खा ही नहीं रहा था। तो ये अभी आजकल पोहा वगैरह बनता है ना तो उसमें से छील करके मैं कुछ इसके मतलब निकाल लेती हूँ, मूँगफली निकाल लेती हूँ और उसमें पोहा वगैरह मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो एक साइड मैं यहाँ बनने के लिए रख रही थी पोहा और मनीष को चाहिए थी पोहा के साथ। वैसे तो उन्होंने अभी वो शेक वेक भी उन्होंने ही पिया था जो मिल्क शेक था, तो उसके बाद लेकिन पोहा के साथ भी उनको कुछ ना कुछ चाहिए था। तो मैंने बेटू के लिए यहाँ पे पहले दूध बॉयल होने के लिए रखा था, क्योंकि दूध बॉयल होगा फिर ठंडा होगा, थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, आधा पौना घंटा। वैसे भी वो बाद में पीने वाली थी क्योंकि अभी डोनट्स वगैरह खाई थी तो साथ साथ तो नहीं खाती। और शुगर का पैकेट भी फिनिश हो गया था तो वो मैंने उसके अंदर पलट दिया और यहाँ मेरा दूध बॉयल हो गया था। बेटू के लिए यहाँ पे मैंने दूध बना दिया। उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने इनके लिए चाय बनने के लिए रखी थी, क्योंकि इनका तो कुछ भी चीज़ हो, पराठा हो या फिर पुलाव हो, राई, मतलब कुछ भी चीज़ हो, उनको चाय चाहिए होती है साथ में। बस रोटी सब्जी होती है या दाल राइस होते हैं, उसके बाद चाय, उसके साथ चाय नहीं लेते, बट हाँ अगर बाद में मिल जाए तो वही खुश हो जाते हैं। <laughs> बट पोहा वगैरह और पुलाव वगैरह इनके साथ तो उनको राई चाय चाहिए ही चाहिए। तो फिर इधर से मेरा पोहा बन रहा था, बेटू के लिए दूध बॉईल करा और साथ में इनके लिए मैंने यहाँ पे टी बनने के लिए रखी थी, तो मेरी टी भी यहाँ पे अच्छे से बॉईल हो गई थी। और उसके बाद फिर मैंने भी आज अपने लिए कॉफ़ी बना ली थी। वैसे मैं चाय कॉफ़ी नहीं पीती हूँ, मतलब टी कॉफ़ी लवर मैं नहीं हूँ बिल्कुल भी। विंटर्स में थोड़ा बहुत मैं कॉफ़ी कभी कभार ले लेती हूँ क्योंकि मेरे को हेडेक की प्रॉब्लम होती है और मतलब बहुत ज़्यादा ना ठंड सी लगती है मेरे को सर में, तो मेरे को कुछ गर्मी मतलब मेरे को टेस्ट वगैरह ऐसा कुछ ख़ास पसंद नहीं है चाय या कॉफ़ी। चाय तो मैंने कभी टेस्ट ही नहीं करी, मतलब बिल्कुल भी नहीं पीती। कॉफ़ी वगैरह मैं कभी कभार पी लेती हूँ विंटर्स में, वो भी गर्मी में नहीं पीती। बट हाँ आज ऐसी कुछ मन हो रहा था तो मैंने पोहा के साथ जो थी अपने लिए कॉफ़ी बना ली थी।
तो यहाँ पे पहले मैंने मनीष को दे दी चाय के साथ कॉफ़ी। मैंने कहा मैं मेरी कॉफ़ी इतने बॉयल हो रही है तो मैं बाद में पी लूँगी। उसके बाद ये कुछ मॉर्निंग में कपड़े वगैरह वॉश वॉश हुए थे वो मैं उतार करके लेकर आई। और उसके बाद सडन ना सात साढ़े सात बजे का टाइम हुआ होगा और एकदम से वेदर इतना ज़्यादा ख़राब हो गया था। वैसे तो हो ही रहा था, शाम से काफ़ी आंधी सी चल रही थी, लेकिन इस टाइम पे तो मतलब उस टाइम हवा सी चल रही थी, लेकिन इस टाइम आते आते बहुत ही तेज़ आंधी चलने लग गई थी और मतलब बहुत ही ज़्यादा खिड़की दरवाजे पूरे खट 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 बज रहे थे। पीछे वाला अगर नेट वाला डोर ओपन हो ना और बाहर वाला ओपन हो तो ये जो बीच वाला बेडरूम का डोर है ना वो बहुत तेज़ अपने आप, मतलब इसका स्टॉपर भी नहीं है एक तो, तो बहुत ज़्यादा खट खट बजता है। और उसके बाद फिर कपड़े जो थे वो मैंने हल्के फुल्के जो भी थे वो फोल्ड वोल्ड करके रख लिए थे। उसके बाद फिर हमारा हल्का फुल्का इवनिंग में हमने पोहा खाया ही था, तो इस टाइम इतनी भूख नहीं थी, तो थोड़ा सा पोहा बचा हुआ था वो मनीष ने सैलेड के साथ कट करके खा लिया था और बेटू ने भी वही खा लिया था। और उसके बाद फिर जो भी हमने खाया पिया था वो एक बार खाना खाने के बाद ना टेबल पे मैं कपड़ा ज़रूर लगाती हूँ, क्योंकि फिर मतलब क्लीन रहना चाहिए ना, क्योंकि यहीं पे सब आते हैं और फिर हमारा खाने का भी यही मतलब यहीं पे हम खाते पीते हैं तो वो अच्छा नहीं लगता, क्योंकि बच्चा है साथ में, जो भी चाहे बड़ा भी हो, खाना जहाँ पे भी खाते हैं कुछ ना कुछ मतलब छोटा मोटा रह जाता है, तो मैं फिर साथ के साथ क्लीन कर देती हूँ। और अभी आंधी आई थी ना, उसकी वजह से देखो कितनी ज़्यादा मतलब डस्ट डस्ट हो गई है। ये वाला डोर ओपन था, नेट वाला बंद था, तो उसकी वजह से ना सारी डस्ट अंदर आ गई। मैं अपना किचन में कुकिंग वगैरह कर रही थी तो मेरे को इतना पता नहीं चला, इतना ध्यान नहीं रहा कि ये वाला डोर ओपन है। और एकदम से आंधी आई ना, किचन की भी एक विंडो ओपन रहती है, वहाँ पे भी सारी डस्ट डस्ट आ रखी थी, तो बहुत ज़्यादा डस्टी डस्टी सा हो गया था। तो मैंने सोफ़े पे भी साथ के साथ जब मैं वहाँ पे लगा रही थी तो वही कपड़ा फिर मैंने साथ के साथ सोफ़े पे भी लगा दिया था। और ये देखो मेरी बेटी का न्यू हाउस <laughs> तो ये कार्टन पड़ा हुआ था ना कब से, तो ये मतलब टेंट हाउस आजकल इसको बहुत पसंद आ रहा है कि मम्मा मेरे को वो दुपट्टे से ना टेंट हाउस बना करके दे दो। तो ये कार्टन पड़ा था, इसने इसी के अंदर एक बेडशीट बिछवाई मेरे से और अपने चुन्नू मुन्नू डॉल वॉल जितना भी सामान था पानी वानी सब अरेंज करके अंदर ही बैठी थी। और एक मेकअप वैनिटी भी लेकर के बैठी थी। जो डॉल होती है ना उसके हैंड्स पे नेल पेंट्स लगाती है, उसको बिंदी लगाती है, और मेकअप मेरा कुछ भी इसके हाथ में आ जाए ना तो फिर उसकी तो वाट लग जाती है। मतलब इस एज में ना अभी पता चल रहा है कि यार बच्चों का दिमाग ना एकदम इंजीनियर के जैसे चलने लगता है, वो चीज़ों को खोलते हैं, तोड़ते हैं, फोड़ते हैं। मतलब इस टाइम पे ना बहुत ज़्यादा बच्चे एक्टिव से मोड में आ जाते हैं, अभी संभालने से थोड़ा सा टफ हो जाता है। मतलब चीज़ें इधर उधर खींचती है, फैलाती है, ड्रेसिंग में, ड्रॉजेज में कहीं पे भी घुस जाती है। और चीज़ों को जो सालों साल से जैसे पॉली बैग्स पड़े रह जाते हैं ना, हम कभी छेड़ने से भी थोड़ा हिचकिचाते हैं कि यार मतलब मैस फैल जाएगा, तो मेरी बेटी वो सारा कुछ निकाल करके आजकल बाहर ले जाती है, ले आती है। और जितनी पुरानी घर में चीज़ें छुपी दबी रह जाती हैं वो सब निकाल लाती है। और आजकल हमारे घर में जो भी चीज़ें गुम होती है ना तो मनीषा मेरे से नहीं पूछते कि मतलब कहाँ है वो चीज़, कहाँ रखी है वो सब। हम, मैं भी इनफैक्ट अब हम बेटू से पूछते हैं कि बेटू आपको ये पता है क्या कहाँ रखी है, क्योंकि मैं जहाँ रखती हूँ ये अपने अकॉर्डिंग उसकी जगह चेंज कर देती है कई बार। तो फिर मेरे को कई बार गुस्सा भी आता है, मनीष को भी वो डांटते हैं कि आप बेटा ऐसे चीज़ों को इधर उधर रख देते हो, फिर हमें टाइम पे वो चीज़ें मिलती नहीं है।
तो मेरे को बहुत ही बेटर ऑप्शन लगा कि ये इसका कार्टन बना दिया, ये इसी के अंदर बैठी रहती है, इसी के अंदर खेलती रहती है, तो बहुत मतलब ईजी हो जाता है उस टाइम पे फिर मुझे संभालना। और न्यू चीज़ होती है ना, बच्चा उसके लिए बहुत ज़्यादा मतलब उसको बहुत ज़्यादा पसंद भी करता है। तो अभी कुछ दिन तो ये इसके साथ बड़ा एंजॉय करने वाली है, इसलिए ये इतने दिन से यहाँ पे रखा हुआ था, मैं इसको मतलब फेंक नहीं रही थी। और उसके बाद मेरी बेटी यहाँ पे वो माता वाली चुन्नी जो इसको कंजकों पे मिली थी ना दुपट्टा, वो लेकर के खेल रही थी। मतलब क्वेश्चन इतने ज़्यादा करती है कि क्यों दी मुझे ये, मतलब क्यों मुझे ही क्यों मिली, तो वो सब क्वेश्चंस के आंसर इसको देना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है मुझे कई बार। और उसी के साथ फिर बेटू बाहर चली गई थी, मतलब क्वेश्चन अभी आने वाली थी, जितनी देर ट्राइपॉड ऑन रहता है ना, मतलब फ़ोन ऑन रहता है, रिकॉर्डिंग ऑन रहती है, उतनी देर मेरे साथ ही खड़ी रहेगी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मेरे सारे बर्तन वगैरह जो थे वॉश हो चुके थे। उसके बाद मेरे को कुक टॉप क्लीन करना था और उसके बाद जो बेड टाइम होता है उस टाइम में मैं बेटू को रिवीजन वगैरह और बुक रीडिंग्स वगैरह कराती हूँ, तो वो मेरा लास्ट काम होता है। और बस आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, till then take care friends, bye bye.